याद पूरे देश में किस नेता की अवगात है किस नेता की मजाल है वह सुप्रिम कोट के खिलाब के सब्सक्राइब को नहीं जानता कि सुप्रिम कोट आरा खंज्रों दिये अगर हमने इमानदारी से काम किया होता तो आज मी दली पुर्हा धोड़ा चढ़ जाता है तो किपपट कर अध्या कर देए क्या कारण बैमानी तो किन है हम लोगों में बैमान तो हुए जातिवादी खुद हुए जाति के नाम पर नेता चुनते रहे कि मोडी और भागवत ने डेश को प्याच रहे हैं कि अधामी का करजा चुका रहे हैं नहीं भाईयों कि अधिए किताब पढ़ी थी जब लुपियस्टी तयारे के रहें उसमें लिखा था कि भारें के लोग घब बहुत करते हैं कि अधिए कि अधिए लुपिया लुपिया था किताब करना भूब है भारत के लोग पहुंच पाथ करते हैं और गप करते हैं तो आशा रहों कि अधिए कि अधिए रहें कि अधिना वाले को घागी करें अपने ही समाज के लिटाओं को आधि दे रहें पता नहीं हम लोगों ने यह सब भी किया कि नहीं लेगिन इतना को परूप समझ में आ रहा है कि कहीं न कहीं कुछ न कुछ गलती नहीं हुई है अगर गलती नहीं हुई है तो कर दस मार्च को इतनी पूरी हालत हुआई कर दो कहीं हम लोगों में तर्फिकी है की है यह नहीं शुरू किये पहुंचन से तुरह आगा अबाच कर दो शुरू किये पहुंचन से चले आए सरजन पे सरजन से भी आगे पढ़ दे किस बार करा दिया ब्रह्मन संभिला कि नहीं और हम लोगों को लग रहा है कि जैभी मोला ही हम देट करवाद है बाबा साहब को लेते कि संद्धीत हो सब लोग अपना संद्धा महले में बना के राष्टिया ज़ट बने हुए नहीं, खुट प्रहमनों को काली देते हैं बढ़ा जातिवाद है, बढ़ा जातिवाद है जातव जो है, खटिक से साधी करने के लिए तयाब नहीं है पह स्वान चमार बोबी साधी करने के लिए तयाब नहीं है ब्रहमन को गाली देरे बढ़ा जातिवाद है, ब्रहमन बढ़ा जातिवाद है कि हम लोग क्या है रहाई हम लोग अपणी जाकियों के अंडर रोटी बेटी का रिटी का रिस्ता नहीं कर रहे हैं हम लोग अपने जाकियों में के नाम और तमाम चलते हैं उसमें जाकियों के नौन पर खेमें हैं और आप कहते हैं मोदी भागवत आरक्षन खा गया अब प्रहमनों को ताली दे रहें थोड़ा आत्मा भी आख्रान करिये हम लोग अपने जनपरती निभ्यों को खूर काली पक्रहां हम भी पक्रहें हमारे इतने सामसत के चुने हुए इतने पिधायक चुने हुए चाइलेंग भीते रहे हम लोग यहां से भाइच जीट के आने पहुंच आते हैं और 24 गंटे 24 अबर ऑन डूटी होते हैं हमेशा अपने विचारदारा की बात करते हैं हमेशा अपने संग्ठन की बात करते हैं उसके मुकाबले आप क्या कर रहें खुद से पुछाय कभी चंपरती निभ्यों को तो गाली देना बढ़ा असान है क्या किया किया आपने क्या किया खुद से पुछिए पहले आपने क्या किया खुद से पुछिए आपने क्या किया आज आप जब खुद से पुछेंगे आईने के सामने खड़ा होकर आपने क्या किया आपको दिख जाएगा आपने क्या किया आप डाल बजा रहे थे नेताओं को गाली पक रहे थे अगर ऐसा नहीं है तो क्या कारण है कि आजादी के साथ दसक बाद भी हमारे भाई की मुझ रखने पर हथ्या होगा अगर हमने इमानदारी से काम किया होता तो आज भी दली कुला धोड़ा चाड़ जाता है तो कि दिद्द कर अध्या कर दें क्या कारण है बैमानी तो किन है हम लोगों में बैमान तो हुए जातिवादी खुद हुए जाती के नाम पर नेता चुनते रहे जय भीर का नारा लगाते रहे कि अहीं हम देख कर वाद कि इसके आग में क्या हो गया इसके आग में हुआ यह कि मोदी और भागवत ने देश को बैच और आपको क्या लगता है जुक आज के लिए बेच रहे हैं क्या आडामी का करजा चुका रहे हैं कि नहीं भाईयों यह डेच इसलिए रहे हैं क्योंकि उनको पता है आज आपके सरीव पर या ब्रांड़ेट कपड़ा जो आया है वो आया है आर अश्यक्ति की पर आगया आप अच्छा खाना खाने लगे आप चार पहिया गारियों में घुमने लगे यह आप नहीं समझ रहे हैं वह समझ रहा है उसके सामने आप चल नहीं पाते थे जूता पहंगर आप उनके साहिने लिवर्टी का आथ जूता पहनकर सोभ़ेवर पैह पर प्हेर इंड आपको कारण नहीं है क्यों यह हुआ लेंकिन उनको पता है और इस लिए उसकारण को फत्म करने में वो लगेव में उनको पता है इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ आरक्षन है जातिगत भावनाओं के नाम पर हम निताओं का अख़त बड़ा करते रहे निताओं को बड़ा करते रहे जाति के उभार करते रहे और हमारा आरक्षन फतम होता लिया परिशंग 1997 से शुरू हुआ टपे रुधी तराची बैठे में यहां परिशंग की शुरुवात की शुरुवात महीं से की आरक्षन बचाओ मीजी कनम से लड़ो 2226-27 साल हो गया आप भावनाओं के आधार पर जाकी के आधार पर राजनीती करते हुए अपने नेताओं को बढ़ाते हुए वहीं पहुच गए जहां से चले थे जहां आपकी शुरुवात परिशंग नेकिती जिसकी सुवात रॉक्टर विजीत राजी नेकिती अब को रहत पताईए चातिकत भाजना पढ़ाते हुए अपने चातिकत इतने पड़े पड़े नेता तो बनाए लेकिन जब आई नेजी करन हो रहा है जब आर अरक्षन समा स्काथ हो रहा है कोई क्यों नहीं बोल रहा है क्यों नहीं पोल रही है कर कि Zhट करने हैं के सामने सीनातान करते हैं मुझे याद है कि जब एक बार आरक्षन बचाने की ये प्रोटेस्ट की बात हुई थी तो गिने मंत्राले से से नोटीस आया आप आरक्षण का चक्त ठोड़ दीए सांत बैठे रहें बोर्ड का चेर कमीशन का चेर में हुपनाएंगे और आपको उच्छी संवान भी भी मिलेगा संवान और उसंवान की कीमत थी हमारे समाज के आत्म संवाइं का अर्कमां हमारे लाच्खिया भैठ्ट् कि अगर आई कि वहजाएंग मांज और बी। अधर समसर के लिए आरफफंशन बचाने के लिए अगले सब्सक्राइब समसर के लिए मंधी करें संसर मांज तर सारस आरफफंशन बचाने का मैं रहा हुआए साथियों जब हम अपने नेता की दिर्विक्ता की बात करते हैं तो मैं वह घखना भी सुनाना चाहता हूं कि आध पूरे देश में किस नेता की यौकात है किस नेता की मजाल है वह सुप्रिम कोट के खिलागे शब्द बोल कर दिना दो कौन नहीं जानता कि सुप्रिम को तारखंडियों दितिया कौन नहीं जानता कि सुप्रिम कोट जाथिवादी है यह पर साठ्य नेता समस्या तो सबको सब को पता है हुए कजका लेकिन चुतलाय न कि दो हमारा साथ की याइब हो जावरब जीने हमारे धेश-धराग साथ ही सैंगा जीने जो मेहनत किया मुझे लगता है कि agora समगा थेन भी ऑ Нक्थ बेकार चला जाएक इन तो निरास तो लेकिन उस निरासा के बार एक उम्मीर की लखीर हम सब पकरनी पड़े मुझे वक्तित। तौर पर लगता है और साइदा यह सभा मिमुस्षे सामत होगी कि हम सब को एक नए विकल्फ की तलास करनी पड़े एक नए समाजिक लाज्मीमितिक लिकल्फ पर बात करनी पड़ेगा तो मैं इस सभा में प्रस्ताव रखता हूं कि क्या कि चाहे जंडा किसी का हो, तंडा किसी का हो, हुँआरे राज के अंदर जी बार बार कहते हैं, अपनों जंदा ले करो अपना जंदा ले करो आरक्षन जिर्प्टर उधित राज के लिए नहीं है, आरक्षन का फाइबा सिर्फ परीशन्द के साथ्यों को नहीं मिलेगा, एक और बार आरक्षन की लडाई पहगा दूल में विए आरक्षन की लडाई दिनली में लड़ी जाएगी और वहीं से जिती जाएगी जब दिनली बोलती है तभी दुनिया सुनती है। आज की तारीक में हम 25 से 24 स्टेट में हमारा संद्खन पूरी मजबूती के साथ कारक्षन बचाने की लड़ाई लग रहा है, निजी करन के खिलाफ लड़ाई लग रहा है, साथियों, मैं आप सबसे अपील करने आया हूँ, कि हमारे पास समस्या नहीं समाध्रान है, जो 10 मार्च के बाद जो निर्वात हुआ है, आये नई राजनिती की बाद करें, नए समाजी कंदोलन की बाद करें, नए आइडिया की बाद करें, हमारे राश्टिय अधर्ची ने अभी एक मेहें पहरे तहां, कि देश भर में खास तौर पे दलितों में ताफील निरासा है, 10 मार्च के बाद, दिल्ली में लोगों को बुलाते हूं, 18-19 जून को दिल्ली के कर्षिशन कलब में, मैं आप तमाम साथियों को व्यक्तिगर तोर पर खुले में, राश्टिय अधर्ची की मौझूदगी में, परिशन की तरफ चे आप तमाम साथियों को अमंत्रम देता अगर सही माइने में आपको iking करन दूरा गया एथ, शही माइने में आपको लगता है, कारक झाने आपकी भी चिमता है, अगर सही माइने में आपको लगता है, कि नीजी करन के खिलाब अगराई, सिर्टॉक्टर मुदित राज जी भी नहीं लड़े, आप भी लएं. आपक को आएक दिल में हम लोग बैठते हैं मिलकर बात करते हैं कैसे गारशेंग हो, कैसे लड़ेंगे मिटी करन से, कैसे हमारी असमीता बचेगी , कैसे हमारा अत्रू समान्द माज बचेगा , क्योंकि सिर्फ मूर्ती पर माला डालना और जय धिन का नारा लगाना अम्वेट करवाद नहीं है ऐसा मैं मांगता हूँ इस संधर्श के दौर में साथ लो बहुत बुरा दौर है साथ लो यहीं मुमित की जो किरन है वह किरन है अम्वेट करवाद आज नकेवर हम सबों को आरक्षन बचाने की जिन्मेदारी हम सबों के कांधे पर है बलकि इस देश में लोगतंत्र और संधिधान बचाने की जिन्मेदारी भी इस देश में आज अम्वेट करवादों के तंधे पर आगे है आईए हम सब मिलकर मिलते हैं देली में ठाल जो उनको मिलकर देश बचाते हैं, सम्धिधान बचाते हैं, आलक्षन बचाते हैं, लोग कंत्र बचाते हैं, साथियों पहुच से लोगों को लगता है कि जो सरकारी करने चाहिएं, उनको लगता है कि जो है, हमारे उपर केस हो जाएगा, मुचक्मा हो जाएगा, क्या अगर मेरा समाज मेरे लिए पसीना पहाईदा तो मैं समाज के लिए अपना घून तक पहाँने के लिए तयाद हूँ और प्याद वरीदान करिसंग की करंपरा है प्याद वरीदान हमारे राज्ट्रे धर्ची ने किया है इस समाज के लिए